आप लोगों को भी नहीं पता है कि आपके आधार कार्ड नंबर पर कितनी सिम रजिस्टर है और कितनी इस्तेमाल की जा रही हैं और कितनी नहीं इस्तेमाल की जा रही हैं, क्योंकि आज के टाइम पर क्या हो रहा है कि आपके नाम से भी कई सिम निकली हुई हो सकती हैं और कोई और इस्तेमाल करता हो सकता है। तो आप लोग अभी तक पता कर सकते हैं कि कौन सा आपका नंबर एक्टिव है, कौन सा बंद है और कितनी सिम आपके आधार कार्ड से ली जा चुकी हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को ज़रा सा भी स्किप मत करिएगा। तो सिंपली आपको गूगल पर सर्च करना है T A F C O P. तो सिंपली आप जैसे यहाँ पर सर्च करोगे तो आपके सामने एक वेबसाइट आ जाएगी, तो सिंपली उसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आने के बाद बहुत ही सिंपल है। अब आपके पास जो भी मोबाइल नंबर है, आपका कोई भी मोबाइल नंबर हो, वो यहाँ पर सिंपली डाल देना है। तो जैसे आप लोग यहाँ पर जो भी मोबाइल नंबर आपने अभी तक डाला है, सिंपली मैंने डाल दिया। उसके बाद यहाँ पर एक कैप्चा कोड होगा, कैप्चा कोड को डाल देना है, जो भी आपके पास है वो यहाँ पर डाल देना है। जैसे कि फ़िलहाल के लिए मैं इसको डाल देता हूँ यहाँ पे। और जैसे आप लोग यहाँ पर कैप्चा कोड को डाल दोगे, कैप्चा कोड को डालने के बाद यहाँ पर वैलिडिटी कैप्चा, यानी कि आपको कैप्चा कोड पे क्लिक कर देना है। और जैसे आप वैलिडिटी कैप्चा पे क्लिक कर दोगे, वैलिडिटी कैप्चा पे क्लिक करने के बाद अब आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आ जाएगा। वो ओटीपी आपको यहाँ पर डाल देना होगा। जब जैसे ही वो आप डाल दोगे ओटीपी तो ऑटोमेटिकली ये बता देगा कि आपके जो नंबर है उस नंबर से, यानी कि जो भी आपका आधार नंबर है उस आधार नंबर पर कितनी सिम चल रही हैं और कितनी नहीं चल रही हैं। तो यहाँ पर सिंपली ओटीपी डाल देना है। तो फिलहाल के लिए मैं इस ओटीपी को डाल देता हूँ, आपको भी ओटीपी को डाल देना है, ठीक है। और ये ध्यान रखिएगा, जब भी आप इस ओटीपी को डालते हैं तो ये ओटीपी बिल्कुल भी शेयर नहीं करना है किसी को भी। अगर आप इसको शेयर करते हैं तो आप ये लगा लीजिए बहुत ही फंस सकते हैं, इसलिए ओटीपी को शेयर मत करिएगा। तो सिंपली मैं यहाँ पर लॉगिन हो जाता हूँ। तो जैसे आप लोग यहाँ पर लॉगिन हो जाओगे, लॉगिन होने के बाद अब आपके सामने ऑटोमेटिकली यहाँ पर दिख जाएगा कि आपकी कितनी सिमें अभी तक चल रही हैं। फिलहाल के लिए आप देखते हैं, फिलहाल के लिए मेरे आधार नंबर पर अभी तक पाँच सिमें चल रही हैं। अब मान लीजिए आपके सामने बहुत सारी सिम है, लेकिन अब आपके कौन सी यूज़ में है कौन सी नहीं यूज़ में है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। जो भी आपके यूज़ में नहीं है तो उसको नोट माई नंबर कर सकते हैं और ओके कर सकते हैं फ़िलहाल के लिए। अगर यहाँ से नहीं होता है तो सिंपली सिलेक्ट करके रिपोर्ट कर सकते हैं, यानी कि आप किसी भी सिम की रिपोर्ट भी कर सकते हैं बिल्कुल आसानी से। मान लीजिए आपको यहाँ पर हो सकता है कि आपने पहले कभी नंबर लिया हो, फ़िलहाल के लिए अभी वो चालू नहीं है, आपने बंद कर दिया और बीच में आपको पता भी ना हो, तो वो सभी नंबर आपको यहाँ पर ऑटोमेटिकली दिख जाते हैं। अभी तक फ़िलहाल के लिए मुझे फाइव नंबर नज़र आ रहे हैं, जिसमें से मैं सिर्फ और सिर्फ दो तीन ही यूज़ करता हूँ। तो आप लोग यहाँ पर बिल्कुल बंद करा सकते हैं अपने मोबाइल नंबर को। तो इसी तरीके से बहुत ही आसानी से जो भी मोबाइल नंबर है उनको बंद भी करा सकते हैं और चेक भी कर सकते हैं। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके बताएं और इस तरीके से आप रिपोर्ट भी कर सकते हैं अपनी सिमों की अगर आप लोग यूज़ नहीं कर सकते हैं। तो फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।